बहुचर्चित सोहराबुदीन शेक एंकाउंटर केस में आज CBI कोट ने अपना फैसला सुनाया माना जा रहा था कि आरोपियों को सजा का एलान होगा लेकिन कोट ने किसी को भी दोशी करार नहीं दिया उल्टा सबूतों के अभाव में सभी 22 आरोपियों को बरी कर दिया जज SJ शर्मा ने अपने आदेश में कहा कि CBI इस बात को सिधी नहीं कर पाई कि पुलिस वालों ने सोहराबुदीन को हैदरबाद से अगवा किया था तेहरे साल पहले सोहराबुदीन और तुलसी राम प्रजापती को किसी को नहीं पता किसकी बंदूक से निकली गोली सोहराबुदीन और तुलसी राम प्रजापती के सीने को छलनी करती हुई चली गई इसका जवाब किसी के पास नहीं है इस मामले की जाच कर रही CBI के पास कोई गवाह ही नहीं है जो ये साबित कर सके कि पुलिस ने जो मुठभेड की वेफ़र्जी थी जीहा 13 साल पुराने इस मामले में आज मुंबई की CBI हाई कोट ने फैसला सुनाया जज S.J. शर्मा ने कहा कि हमें इस बात का दुख है कि तीन लोगों ने अपनी जान खोई है लेकिन कानून और सिस्टम को किसी आरोप को सिध्ध करने के लिए सबूतों की जरूरत होती है CBI इस बात को सिध ही रही कर पाई कि पुलिस वालों ने सौराबुदीन को हैदराबाद से अगवा किया था इस बात का कोई सबूत नहीं है हाला कि कोट ने इस बात को माला कि सौराबुदीन की मौत गोली लगने के कारण ही हुई थी आपको बता दे कि साल 2005 में सौराबुदीन की एहमदबाद के पास कथित फर्जी मुट भेड में हत्या कर दी गई और साल भर बाद 27 दिसमबर 2006 को तुलसी राम प्रजापती की गुजरात और राजस्थान पुलिस ने गुजरास राजस्थान सीमा के पास चापरी में कथित फर्जी मुट भेड में गोली मार कर हत्या कर दी थी गुजरात पुलिस ने दावा किया था कि सोरा बुदीन आतंकी संगठन लशकर एतयाबा से जुड़ा हुआ था और ततकालीन मुखे मंतरी नरेंद्र मोदी को मानने की साजिश बना रहा था 2014 में इसमें 16 लोगों को बरी कर दिया गया बरी किये गए लोगों में भारतिय जन्नता पार्टी के अध्यक्ष और उस वक्त गुजरात के ततकालीन ग्रहमंतरी अमिट शाह और पुलिस अफसर डीजी बंजारा जैसे बड़े नाम शामिल है ये मामला पहले गुजरात में चल रहा था लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद इसे मुंबई ट्रांसफर कर दिया गया था मगर अब तो CBI कोर्ट ने सभी आरोपियों को ही परी कर दिया है जिसके बाद अब पीरित पक्ष में खासी नाराजगी है डीबी लाइव की रिपोर्ट